Hi everyone, good evening to all of you guys. So welcome back to Triple S YouTube channel. So guys, as you know, JK Bank Banking Associate की ज़बरदस्त प्रेपरेशन हमारी चल रही है आपके साथ। 30 डेज प्लान हम लोगों ने शेड्यूल करा हुआ है। Today's DAY 9 और आप लोगों की डिमांड के ऊपर कि सर लेवल थोड़ा सा बढ़ाया जाए, तो आज DI set quantitative aptitude की क्लास रहेगी आपकी परसेंटेज बेस्ड। तो इस पूरे क्लास के अंदर आप लोगों के दो टॉपिक चेक हो जाएंगे। एक तो आप Data Interpretation में कितने अच्छे हो, आप कितनी जल्दी ग्राफिकल डेटा को रीड करके समझ सकते हो। सेकंड, आप परसेंटेज में कितने अच्छे हो। परसेंटेज की मैं बात करूं तो जान है पूरे के पूरे क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड की, रेशियो प्रोपोर्शन एंड परसेंटेज, इसके बिना तो मैथ्स आ ही नहीं सकता। तो जितना अच्छा आपका ये टॉपिक होगा उतना ही बेहतरीन आप लोग परफॉर्म कर पाएंगे। सो Moderate Level रहेगा। इस तरह का लेवल आप लोग पीओ मेंस में भी हो सकता है। 3 क्वेश्चन का सेट इस लेवल का आ सकता है। अगर प्री में आएगा तो 5 क्वेश्चन, मेंस में आएगा तो 3 क्वेश्चन, ठीक है। Okay, so before starting, channel अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं करा है तो आपको पता है सब्सक्राइब करके आपने बेल आइकन दबाना है ताकि ज़बरदस्त प्रेपरेशन आप लोग करते रहें हमारे साथ। बट अगर किसी बच्चे को लगता है कि टाइम कम है और उसने अच्छे से प्रिपेयर नहीं करा है और वो चाह रहा है कि कोई उसको ऐसा क्रैश कोर्स प्रोवाइड हो जाए, तो आप सबको पता है ऑलिव बोर्ड की तरफ से आपके लिए क्रैश कोर्स लगाया गया है JK BANK बैंकिंग एसोसिएट के लिए, जिसमें आपको जब आप उसको परचेज करेंगे तो आप TRIPLES कोड वहाँ पे यूज़ करोगे तो आपको 20% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट वहाँ पे मिल जाएगा। क्लियर? सो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को। सो स्टूडेंट्स, I hope आप सबने मॉक 2, ऑलिव बोर्ड का जो मॉक 2 है आपका बैंकिंग एसोसिएट का, वो आप लोगों ने दे लिया होगा उसको। अगर जिस बच्चे ने नहीं दिया है तो वो मॉर्निंग तक दे लेगा। कल आपका उसका मॉक का एनालिसिस होगा, लाइव क्लास रहेगी आपकी 10 AM पे। क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड पूरा का पूरा सेट कोशिश करेंगे उसमें सॉल्व करने की, और आपको मैं पूरी की पूरी डिटेल करके बताऊंगा कि कैसे आप लोग उन तरह के, उस तरह के क्वेश्चंस में अपने आप को एक्यूरेसी के साथ लेते हुए आप लोग उनको सॉल्व कर सकते थे। क्लियर? तो जुड़ना कोई मत भूलिएगा। अगर टाइम में कोई चेंज लाना है तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। स्टार्ट करते हैं आज के क्वेश्चन को। So students, this is a bar graph given the details of students in 5 classes. तो 5 क्लासेस हैं P Q R S T और कुछ स्टूडेंट्स के बारे में डिटेल्स दी गई हैं। So number of girls blue colour में है और यहाँ पे पंगा है percentage of boys out of total number of students. तो यहाँ पे ये नहीं दिया है कि कितने बॉयज हैं, बट हमें क्या दिया है, परसेंटेज कितनी है बॉयज की। तो अब यहाँ पे आप क्वेश्चन नंबर 1 पे जैसे ही जाओगे, ठीक है, what is the average number of students in classes R and P.
सो आर और पी में आपको टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स के बारे में पूछ रहा है, उनकी एवरेज। तो हमें पहले पता होना चाहिए कि गर्ल्स का तो पता चल जाएगा, डायरेक्ट रीड करेंगे, बट बॉयज़ का नहीं चलेगा। तो इस तरह के क्वेश्चन में जब एग्जामिनर आपसे चाह रहा है कि वो थोड़ा सा आप प्री वर्कआउट करें, क्वेश्चन सॉल्व करने से पहले आप थोड़ा सा प्री आप वर्कआउट करें, क्योंकि यहाँ पे आप परसेंटेज और नंबर ऑफ गर्ल्स से नंबर ऑफ बॉयज़ निकालना पड़ेगा, देन टोटल निकलेगा, देन ये क्वेश्चन सॉल्व होगा। सो फोकस मेरा यही रहेगा कि इसमें जो कॉन्सेप्ट है कैसे आप लोगों को वही सिखाना है, ज़्यादा क्वेश्चन मैं इसमें नहीं लाया हूँ। क्लियर? स्टार्ट करते हैं स्टूडेंट्स। आप लोगों को इस तरह के क्वेश्चन में यस आप लोगों को डेटा लिखना पड़ेगा, इस तरह से टेबल आपको बनानी पड़ेगी। क्लियर? क्योंकि ऐसे आप लोग इनको सॉल्व नहीं कर पाओगे। सबसे पहला जो चीज़ होती है, सबसे पहले आप लोगों ने डीआई में क्या देखना होता है, एक यूनिट की वैल्यू निकालनी होती है। ठीक है, यहाँ से देखो जीरो से लेकर टेन तक कितनी लाइन्स हैं बीच में, वन टू थ्री फोर, पाँच से सेपरेट हो रहा है, सिक्स्थ टेन पे जा रही है, तो मतलब पांच लाइनें हैं, दस नंबर को कवर कर रहे हैं, तो एक सेट कितने को कवर करेगा, दो यूनिट। तो अब आपने दो यूनिट्स लेके चलना है हर एक वैल्यू को। नंबर ऑफ गर्ल्स पी में के केस में देखो ये फिफ्टी है, फिफ्टी से एक नीचे जाने की फोर्टी एट। तो इस तरह से आप लोगों ने जल्दी जल्दी डेटा को नोट करना होता है। क्लियर? गर्ल्स हैं, ये ये क्या है आपकी गर्ल्स, और परसेंटेज बॉयज़ की देख लेते हैं, यहाँ पे लिखेंगे क्योंकि फिर हम बॉयज़ को यहाँ लिख लेंगे। ठीक है, परसेंटेज डायरेक्ट कितनी दे रखी है, साठ परसेंट। क्लियर? नेक्स्ट देखो थर्टी से एक नीचे जाने की ट्वेंटी एट और परसेंटेज ऑफ बॉयज़ बराबर है कितना, fifty percent. Next forty girls and percentage of boys is twenty percent. Clear? कुछ बच्चों को अभी ट्रिक पता चल गया, उनके दिमाग में क्लिक होना स्टार्ट हो गया, वो ये नंबर ऑफ बॉयज कैलकुलेट कर भी रहे हैं दिमाग में। वेरी गुड गाइस, अगर जिनको नहीं आ रहा वो देखेंगे कैसे। तीस से कितना ऊपर है, बत्तीस, चौंतीस, छत्तीस, हाँ छत्तीस से थोड़ा सा नीचे है और थर्टी फोर से ऊपर है, मतलब सेंटर में है, तो थर्टी फाइव गर्ल्स होंगी इसमें। ठीक है, डेटा को रीड करना आना चाहिए अच्छे से। परसेंटेज बॉयज की thirty percent. Clear? Thirty, then thirty two, thirty four, thirty six, तो गर्ल्स कितनी थर्टी सिक्स और परसेंटेज ऑफ बॉयज पचास, हाँ दो, बावन, चौवन, अच्छा फिफ्टी सिक्स और फिफ्टी फोर के सेंटर में है, तो मतलब फिफ्टी फाइव परसेंट। क्लियर? अब यहां से जो बच्चा जल्दी से कैलकुलेट करके ये देख लेगा नंबर ऑफ बॉयज कैसे निकलेंगे, वो इस क्वेश्चन को जल्दी से ले जाएगा। ठीक है, okay, so let's see. Percentage of boys sixty है, तो टोटल परसेंटेज कितना होता है हंड्रेड, तो पीछे साठ परसेंट बॉयज है तो गर्ल्स कितनी होंगी चालीस परसेंट, तो मतलब चालीस चालीस परसेंट की वैल्यू कितनी है फोर्टी एट। तो कैसे लिखेंगे, चालीस परसेंट की वैल्यू है फोर्टी एट, एक परसेंट की वैल्यू निकाल सकते हैं।
बॉयज़ कितने परसेंट हैं? सिक्सटी, एक परसेंट की ये वैल्यू तो बॉयज़ की सिक्सटी। क्लियर? फर्स्ट टाइम ये समझाने के लिए मैं आपको बता रहा हूँ, आपने इतना लिखना पेपर में नहीं है, आपने कितना लिखना वो मैं सेकंड स्टेप से आपको समझाऊंगा। करो कैलकुलेट, थ्री से मल्टीप्लाई करना है, टू से डिवाइड, टू वन ज़ा टू, ये चौबीस से कटेगा, चौबीस यहाँ बहत्तर। क्लियर? सेवेंटी टू। बॉयज़ फिफ्टी परसेंट है, गर्ल्स अट्ठाईस है, मतलब बराबर बराबर है, तो अट्ठाईस अट्ठाईस। बीस परसेंट बॉयज़ है, अस्सी परसेंट की वैल्यू है चालीस, दिमाग में सोचना है, अस्सी परसेंट की वैल्यू चालीस, एक परसेंट की वैल्यू चालीस बटे अस्सी, बीस परसेंट की वैल्यू निकालनी है बॉयज़ के लिए। क्लियर? एक बटा दो, दो से काटा दस। कैलकुलेशन दिमाग में भी हो सकती है, आप कर सकते हैं, ठीक है। तीस परसेंट मतलब सत्तर परसेंट की वैल्यू पैंतीस, तो एक परसेंट की वैल्यू पैंतीस बटे सत्तर चाहिए किसकी हमें? तीस की। पैंतीस कम पैंतीस सत्तर, ये कट गया पंद्रह से, नंबर ऑफ बॉयज़ आ गए फिफ्टीन। इस तरह से क्विक एक्शंस आपने वहाँ पे करने होते हैं। Fifty five percent boys, forty five percent girls, तो एक परसेंट की वैल्यू सीधा दिमाग में। अब ये नहीं लिखना, इस तरह से नहीं लिखना, सीधा छत्तीस पता है, नीचे पैंतालीस आना है, बॉयज़ की चाहिए, बॉयज़ कितने हैं? फिफ्टी फाइव, इलेवन फाइव के टेबल में आ रहे हैं, फाइव नाइन ज़ा फाइव इलेवन ज़ा, यस, सो नाइन फोर ज़ा इलेवन फोर ज़ा फोर्टी फोर, ये कितने हो गए आपके? फोर्टी फोर। क्लियर? बस, तो ये इस तरह से आप लोग इतना सा पूरा सॉल्व करने में आपके ज़्यादा से ज़्यादा कितने टाइम लगेगा? दो मिनट, और इतना सा टाइम आप डिवोट कर सकते हैं। बाकी क्वेश्चंस इसके ऊपर बड़े सा बड़े इजी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो क्वेश्चन मैं ज़्यादा नहीं लेके जाऊंगा। आई होप ये कैलकुलेट कैसे किया मैंने, कैसे परसेंटेज को भी हमने रिवाइज करा, आपको समझ आया होगा। अच्छा लगा है तो सेशन को उस ज़रूरतमंद बच्चे तक ज़रूर पहुंचाइएगा जिसके लिए हम लोग दिन रात मेहनत कर रहे हैं आपके लिए। Clear? Question is average number of students in class R and P. तो एवरेज निकालने के लिए टोटल पता होना चाहिए आर और पी का। पी में देखो सेवेंटी टू, एट हो गया अस्सी, अस्सी और चालीस एक सौ बीस, एक सौ बीस हो गए। आर में देखो चालीस और दस पचास, ऐड करेंगे बनेगा एक सौ सत्तर। इसकी एवरेज निकालनी है, दो से डिवाइड कर लो, अस्सी अस्सी और पाँच पचासी, sixty sorry eighty five will be the correct answer. So this is the right way to approach this type of questions. I hope आज के क्वेश्चन का लेवल जो बच्चों को लगता था कि बड़ा इजी लेवल सर पढ़ा रहे हैं, स्टूडेंट्स हम वही पढ़ाते हैं जो आपको एग्जैक्ट पेपर में आना है, ठीक है। ऐसे डीआई की मैं बात करूं, ऐसे ऐसे डीआई मैं ला सकता हूं और ऐसे ऐसे डीआई एसबीआई पीओ मेंस में आते हैं जहां पे कट ऑफ जो है वो 0.5 मार्क्स जाती है। तो आप लोग लेवल सोच सकते हो, बट पीओ मेंस के लिए जो क्लासेस होंगी आपकी उसमें लेवल ज़रूर अच्छा लाएंगे। आई होप आज की क्लास आपने एंजॉय करी होगी। इस चीज़ का ध्यान रखिए, कल आपका टेन ए एम लाइव क्लास होने की पूरी पूरे चांसेस हैं। तो मॉक टू जिन बच्चों ने नहीं दिया है वो ज़रूर दे लें ऑली बोर्ड का। Thank you so much guys, God bless you all. इस क्लास में इतना ही रखेंगे, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।